ये तो आप जानते हैं कि घाटा किसी को भी पसंद नहीं होता है, लेकिन घाटा अगर सर के ऊपर से निकल जाए तो कोई रास्ता भी नहीं बचता है। ऐसा ही कुछ भारत की एक बड़ी कंपनी के साथ हुआ है, जिसका अब निजीकरण भी हो चुका है। लेकिन ये निजीकरण ऐसा हुआ है जो सबको खुश कर देगा। ये तो आप जानते हैं कि Tata ने देश के लिए जो भी किया है वो किसी से छुपा नहीं है और वो अब भी करना जारी किए हुए है। दरअसल इस बार इस बड़ी कंपनी की कमान दिग्गज बिजनेसमैन रतन Tata के हाथ में दी गई है। यहाँ हम बता दें कि कंपनी घाटे में चल रही थी और ये प्लांट 30 मार्च 2020 से यानी कि दो साल से बंद पड़ा हुआ था। लेकिन अब इस कंपनी की किस्मत बदलने वाली है और लगभग दो साल बाद ये कंपनी खुलने को तैयार है। दरअसल दो साल से बंद पड़े सरकारी कंपनी neelachal ispat निगम लिमिटेड यानी कि एन जैसे ही रतन Tata के हाथों में गई, इसकी किस्मत बदलने लगी है। दरअसल tata steel के सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर टीवी नरेंद्र ने बताया है कि neelachal ispat के कारखाने को अगले तीन महीने में शुरू करने का लक्ष्य रखा गया है, यानी कंपनी अब जल्दी खुलेगी। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि इसके मौजूदा कर्मचारियों के साथ Tata काम करेगा और करीब दो साल से बंद पड़े कारखाने को दोबारा शुरू करने की भी तैयारी में है और वहीं अगले बारह महीनों में प्लांट की स्थापित क्षमता प्राप्त कर लेने की भी उम्मीद है। यही नहीं, tata steel एनआईएनएल की क्षमता बढ़ाकर 50 लाख टन करने और इसके लिए ज़रूरी मंजूरी हासिल करने को लेकर भी कदम उठाएगी। मतलब यहाँ Tata ने साफ संकेत दे दिया है कि यहाँ स्टील बनने की रफ्तार दो गुनी की जाएगी। गौरतलब है कि उड़ीसा स्थित neelachal ispat निगम लिमिटेड यानी कि एनआईएनएल को Tata ग्रुप की एक फर्म को सौंप दिया गया है। अब Tata के इस कदम से इसके कर्मचारियों और बकाया राशि के साथ ही साथ देश की स्टील की उत्पादन क्षमता में भी इजाफा देखने को मिलेगा, जो सीधे-सीधे भारत को बड़े लक्ष्य हासिल करने में मदद करेगा।